So hello everyone, welcome to Abhimanyu IAS, number one in HCS coaching. Number one in HCS coaching क्यों बोला, थोड़ी देर में आपको बताऊंगा मैं। सो होपफुली अब आपकी तैयारी बिल्कुल ऑन ट्रैक होगी और आपने बढ़िया से स्पीड पकड़ ली होगी स्टूडेंट्स, because अब हमारे पास ऑलमोस्ट एक महीना बचा हुआ है, है ना। तो इस एक महीने में अब आप कैसी तैयारी करेंगे वो आपको सोचना है, वो आपको देखना है। जहां तक मैं बात करूं आपके क्वांट की, तो अब आपको ज्यादा से ज्यादा मिक्स क्वेश्चन करने की जरूरत है। जितने ज्यादा मिक्स क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस कर पाए वो आपके लिए बेनिफिशियल होगा, और मैं कहूंगा वो आपके लिए क्या होगा, प्लस पॉइंट होगा। क्यों प्लस पॉइंट होगा? क्योंकि देखो पर टॉपिक हम बहुत सारा कर चुके हैं, पर टॉपिक हम बहुत बहुत सारा कर चुके हैं और बहुत सारा समझ भी चुके हैं, ठीक है। सो अब हमें क्या करना चाहिए, हमें अब करना चाहिए कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस जो प्रीवियस ईयर से मिलते जुलते और बेसिकली क्या हो, मिक्स क्वेश्चन हो गया, टाइम एक क्वेश्चन टाइम एंड वर्क हो गया, कैसे हो गया, तो वो कैसे करेंगे आप, कैसे करेंगे, या मैं बोलूं कि अब आपको मॉक टेस्ट सीरीज लगाने की देर है, कैसे करेंगे। तो नंबर वन टेस्ट सीरीज हमारे पास है HCS, जो कि है, देखो मैंने क्यों मैंने वन नंबर वन बोला तो किसी कारण से बोला था। 41 प्लस सिलेक्शन थे स्टूडेंट 2021 में और 27 से ज्यादा सिलेक्शन थे हमारे 2022 में, क्लियर। तो बहुत बड़ा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स थे जो यहाँ से सिलेक्टेड थे। उसका सबसे मेन रीजन हमारी टेस्ट सीरीज रही थी, क्योंकि बच्चों के जब रिव्यूज आए, जब पता चला, जब देखा गया, जब सोचा गया और बच्चों ने खुद बताया कि सर हमारा जो सिलेबस था वो तो ऑन ट्रैक कंप्लीट हुआ आपके साथ, बट टेस्ट सीरीज ने बहुत हमें प्लस पॉइंट दिया। तो क्या है देखिए test series, number of test कितने हैं, ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड, ओ सॉरी ट्वेंटी सिक्स माफ कीजिएगा, छब्बीस जनरल कंप्लीट general studies के इसमें चार टेस्ट हैं आपके पास और सी सेट के कंप्लीट चार टेस्ट, और लिंक दिया गया डिस्क्रिप्शन में, क्लियर। छब्बीस आपके पास टोटल नंबर ऑफ टेस्ट और प्राइस कितना, एटी फाइव हंड्रेड नहीं, सिर्फ और सिर्फ पैंसठ सौ यानी सिक्सटी फाइव हंड्रेड मात्र, क्लियर। और देखो इसके साथ हरियाणा जी के भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दस से पंद्रह क्वेश्चन, टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चन आपके पास रेंज इतनी आ रही है, ठीक है। दस से पंद्रह क्वेश्चन की आपके पास रेंज है किसकी, आपके किसकी, आपके हरियाणा जीके की। अगर मैं बात करूं ये किसका है, हरियाणा जीके, ठीक है। तो ये चीज है। अब इसकी तैयारी कैसे करेंगे, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं, because abhimanu IAS यहाँ पे भी नंबर वन बना हुआ है, क्योंकि दस से पंद्रह क्वेश्चन आ रहे हैं मिनिमम आपके पास इतनी रेंज आ रही है, और पांच सौ एमसीक्यू के क्वेश्चन है आपके पास सिर्फ और सिर्फ चार सौ रुपए। हरियाणा जी की टेस्ट सीरीज भी आपके लिए तैयार है। तो प्लीज ये इन दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया।
प्लीज आज ये अवेल कीजिए और अपना HCS Prelims अभ्यास के जरिए तो आपका चल ही रहा हो, यहाँ पे भी इसको आप प्लीज कीजिए। क्लियर? तो स्टूडेंट आज हम कर रहे हैं, आज हमने क्या करना है, आज हम कर रहे हैं Mix Question Practice, हमारा सेशन नंबर या आप कहें लेक्चर नंबर तीन है। ठीक है, हमने पर टॉपिक भी बहुत सारे टॉपिक्स को क्लियर किया। क्लियर? अब मिक्स क्वेश्चन हम क्यों कर रहे हैं, क्यों मिक्स ही क्वेश्चन क्यों, पर टॉपिक भी तो कर सकते हैं दोबारा अच्छे अच्छे क्वेश्चन और निकाल के। रीजन क्या है इसका कि बेटा जब आप ये करोगे ना तो बहुत कुछ पता चलेगा, लूप होल्स का पता चलेगा, यहाँ से आपको लूप होल्स का पता चलेगा, आपको पता चलेगा कौन कौन से कॉन्सेप्ट आपको नहीं आते। क्लियर है? और आज के जो क्वेश्चन है बहुत तगड़े तगड़े क्वेश्चन है, सारे के सारे ए टू जेड एक नंबर के क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। क्लियर? तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना channel as well as the video. चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चन नंबर एक की तरफ, और सारे के सारे आपके टेस्ट सीरीज के लिंक जो भी हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे इस वीडियो के। क्लियर? चलिए जी, पहला क्वेश्चन क्या दिया है, ये है ABC enter into partnership. तो पार्टनरशिप का क्वेश्चन है, ये है मेरे पास पार्टनरशिप का क्वेश्चन। क्या दिया है, ABC enter into a partnership, they invest rupees forty thousand, A ने फोर्टी थाउजेंड की, बी ने की एटी थाउजेंड एंड वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड की सी ने respectively. At the end of the first year B withdraw rupees forty thousand, मतलब एक साल के अंत में, मतलब एक साल तक क्या नाम क्या किया, at the end of the first year B withdraw forty thousand, मतलब एक साल के बाद बी ने क्या किया, फोर्टी थाउजेंड विड्रॉ कर लिए। क्लियर? उसके बाद क्या हुआ, at the B withdraw forty thousand while at the end of the second year C withdraw eighty thousand, in what ratio the profit will be shared at the end of three years. देखिए क्वेश्चन साफ साफ कह रहा है कि तीन साल के लिए मैंने बात की, तो जब भी ऐसा क्वेश्चन हो ना तो मंथ को छोड़ो, ईयर को लेना शुरू करो। देखो ABC enter into partnership, they invested rupees forty thousand, eighty thousand, one lakh twenty thousand, यानी एक ही बात हुई, फिर बात हुई बी की, फिर बात हुई है सी की। ठीक है, एक ही इन्वेस्टमेंट कितनी है मेरे पास, फोर्टी थाउजेंड। ठीक है बेटा, पहले लिख लो इसको आराम से। बी की इन्वेस्टमेंट है एटी थाउजेंड और सी की इन्वेस्टमेंट है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ये दिया हुआ रिस्पेक्टिवली मुझे। Clear? At the end of first year B withdraw, देखो ए के बारे में मुझे कोई नॉलेज नहीं थी, जो बी के बारे में दिया मैं सिर्फ वही लिखूंगा। At the end of first year B withdraw forty thousand, यानी बी की मैं अगर टोटल इन्वेस्टमेंट की बात करूं, पहले एक साल के लिए क्या था, एटी थाउजेंड लगाए इसने, पहले एक साल के लिए एक लाख मतलब अस्सी हजार लगाए, उसके बाद क्या हुआ, फोर्टी हजार विड्रॉ कर ले तो कितना बचा, लास्ट के दो साल में कितने लगे हैं, फोर्टी थाउजेंड। ये आपको समझना पड़ेगा कि अगर आपके पास पहले साल के बाद उसने विड्रॉ किया है तो पहले साल के अंत तक अस्सी हजार रुपये उसने लगा के रखे होंगे, उसके बाद क्या किया, लास्ट के दो साल में चालीस हजार। ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्या दिए, मैं थोड़ी सी लाइन लगा दूंगा ताकि मैं पार्टीशन अच्छे से कर पाऊँ। C withdraw eighty thousand while at the end of second year. इसका मतलब सी की बात करें, सी ने दो साल तक एक लाख बीस हजार लगा के रखे, उसके बाद लास्ट के एक साल में कितना विड्रॉ कर लिया, एटी थाउजेंड, तो लास्ट के एक साल के लिए फोर्टी थाउजेंड उसके पास लगे हुए। ठीक है, ए के बारे में कुछ नहीं बताया, तो ए भाई सिंपल सा, ए कहता है भाई मैं कम लगाऊंगा बट मैं कॉन्स्टेंटली लगा के रखूंगा। ठीक है, एक बात ध्यान रखिए, पार्टनरशिप जब भी आप करोगे ना, आपका इन्वेस्टमेंट या total investment is directly proportional to क्या होगा आपके प्रॉफिट के। जिसने जितना पैसा ज्यादा लगाया उसको उतना प्रॉफिट ज्यादा मिलना चाहिए, ये सोच के चलना है आपने कि जिसने जितना ज्यादा पैसा लगाया उतना ज्यादा प्रॉफिट उसको मिलना चाहिए। ठीक है, चलिए अब देखो जरा, ये कितना हो मेरे पास, एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार। ठीक है, अच्छा जी, बी के पास कितना हो, देखो अस्सी हजार, और ये कितना हो गया अस्सी हजार, यानी कितना एक लाख साठ हजार, एक लाख साठ हजार। ठीक है, देखो ये कितना हो गया दो लाख चालीस हजार और चालीस हजार, दो लाख अस्सी हजार। ये देखिए समझ आया, यानी ये मेरे पास क्या रेशो आ गया, अगर मैं चार जीरो से चार जीरो काटूं तो ये कितना बचा मेरे पास, बारह रेशो सोलह रेशो कितना बचा अट्ठाईस। ये मेरे पास क्या आ गया, दिख रहा है होपफुली, बिल्कुल जी दिख रहा है। ये मेरे पास क्या आ गया, इन्वेस्टमेंट का रेशो, और मैंने जो बताया इन्वेस्टमेंट का रेशो वही किसका रेशो, प्रॉफिट को, तो चार तीन बारह, चार चौके सोलह, चार सत्ते अट्ठाईस, तीन रेशो चार रेशो सात इज द राइट आंसर. तीन रेशो चार रेशो सात is the right answer, option number B is the correct answer. Clear, तीन चार और सात। तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूले channel as well as the video. चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन में पढ़ते हैं। <coughs> चलिए भाई इंपॉर्टेंट है जी, नंबर सिस्टम का बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। Four seven zero star star zero is divisible by both three and eleven. The non-zero digit in hundredth and tenth place are respectively. Options are six and two, eight and two, six and five and eight and five. These are my four given options. Please crack this question. करिए स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे।
देखिए <laughs> मुझे दिया, मैं इसको ऐसे लेता हूँ, <coughs> स्टार स्टार सेम मत समझना कि जो टेंथ वाला हंड्रेड वाला सेम होगा। Four seven six X Y zero, ये बेटा अपने पास एक नंबर दिया हुआ, ठीक है। मुझे क्या दिया है कि ये number three as well as eleven इससे डिविजिबल है, थ्री एंड इलेवन से क्या ये मेरे पास डिविजिबल है। मुझे ये बताना है कि थ्री और अगर इलेवन से डिविजिबल है तो इसमें एक्स और वाई की क्या वैल्यू आ सकती है। देखो सबसे पहली बात, अगर मैं कंडीशन वन लेके चलूं, है ना, कि थ्री से डिविजिबल है तो थ्री का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है, sum of digits must be divisible by, क्या बेटा यही कहता है, इजंट इट? यस। तो इसका मतलब four plus seven plus six plus x plus y plus zero is divisible by three. तो ये कितना हो गया, सात चार ग्यारह छह सत्रह, सत्रह प्लस जीरो सत्रह, यानी सत्रह plus x plus y divisible by three. देखो यहां से इस डिविजिबिलिटी ऑफ थ्री से ना मैं एलिमिनेशन कर सकता हूं। कैसी एलिमिनेशन? देखो अगर मैं एक्स और वाई की वैल्यू पुट करूं सत्रह, अगर एक्स मैंने छह और वाई टू पुट किया तो सत्रह प्लस आठ पच्चीस हो गया, पच्चीस तीन से नहीं कटता तो ये क्या हो गया मेरा ऑप्शन अनकरेक्ट हो गया, नहीं नहीं होगा इसका आंसर, ठीक है। नेक्स्ट देखो आठ और दो दस, सत्रह प्लस यस आठ एंड दो can be my answer. So आठ और दो कैन बी माई आंसर, क्योंकि आठ और दो दस, दस और सत्रह कितना होगा सत्ताईस, सत्ताईस क्या होता है तीन से डिविजिबल है, तीन होना चाहिए, ये कितना है तीन, ठीक है। नेक्स्ट देखिए छह पांच ग्यारह, सत्रह प्लस ग्यारह नहीं हो सकता, आठ पांच तेरह, तेरह और सत्रह तीस, तो eight and five can be my answer. तो ऐसे अगर एलिमिनेशन से मेरे तीन ऑप्शन, तीन ऑप्शन अगर हो जाए क्रैक या तीन ऑप्शन एलिमिनेट हो जाए तो चौथा मेरा आंसर होगा स्टूडेंट्स, क्लियर। अब देखो जरा, अब मैं जरा ऑप्शन नंबर ये पुट करता हूं, यानी सेवनटीन, या मैं पुट करूं four seven six eight two and zero, और इसको ग्यारह से डिवाइड करना। अब ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है, देखो अगर मेरे पास कोई नंबर है ए बी सी डी, यानी D plus C minus of A plus C, या तो ये जीरो ना, sorry A plus D plus B, या तो जीरो या ग्यारह का मल्टीपल हो। मैक्सिमम केसेस में जीरो ही मिलता है, ग्यारह का मल्टीपल का केस हम बहुत रेयर कंसिडर करते हैं, दिया हो तो। जब इनका डिफरेंस ग्यारह से बढ़ा जाए वो जब की बात होती है। देखो जरा, यानी zero plus eight plus seven minus of चार प्लस छः प्लस दो, यानी कितना हो गया पंद्रह माइनस ऑफ छः चार दस दो बारह। तो भाई ये आंसर गलत हो गया मेरा, क्योंकि ना जीरो आ रहा ना मेरे पास ग्यारह का मल्टीपल आ रहा, तो ये आंसर गलत होगा डेफिनेटली। आठ और पांच ही आंसर होगा। करके देखते हैं इसको सर, क्लियर। होपफुली आपने नोट कर ही लिया होगा।
तो डिविजिबिलिटी रूल से बहुत सारा आसान सा क्वेश्चन था ये, यानी देखो कितना हो गया, अगर मैं यहाँ पे पुट करता हूँ four seven six eight five zero, यानी zero plus eight plus seven minus of zero eight seven eight five put किया हमने, तो zero plus eight plus seven, ठीक है जी, minus four plus six plus five, तो क्या क्या four plus six plus five, तो ये कितना होगा पंद्रह माइनस पंद्रह यानी कितना zero, yes eight five is the right answer, option number D is the correct answer of this brilliant question. Clear? मैं बहुत कम क्वेश्चन को ब्रिलियंट का मार्क देता हूँ, जिनको ब्रिलियंट का टैग दिया इट का मतलब these are very important question, और अब ऐसे सेशन चलेंगे आपके। क्लियर? चलिए, how many numbers up to 300 and 700, मतलब 300 से 700 तक are divisible by 2, 3 and 7 both together. करिए प्लीज इस क्वेश्चन को, करिए स्टूडेंट्स, करिए करिए प्लीज, करिए इस क्वेश्चन को जरा, कैसे करेंगे। देखो दो तरीके हैं, देखो सबसे पहले दो तीन एंड सात, ये ये सारे क्या हैं, को प्राइम नंबर है, मतलब एक और दो, दो को जवाब लिखोगे एक गुना दो, तीन को जवाब लिखोगे एक गुना तीन, सात को जवाब लिखोगे एक गुना सात, कॉमन कुछ भी नहीं। तो सबसे पहले वो नंबर फाइंड आउट करना पड़ेगा मुझे जो दो तीन और सात इन तीनों से क्या हो, डिविजिबल हो, यानी दो गुना तीन गुना सात, सात इक्कीस गुना बयालीस, यानी फोर्टी टू ऐसा नंबर है जो तीन सौ तथा सात सौ और सॉरी फोर्टी टू ऐसा नंबर है जो दो तीन और सात तीनों से क्या पूर्णतः विभाजित है, यानी डिविजिबल है। क्लियर स्टूडेंट्स? अब देखो जरा ध्यान से, अब तीन सौ, तीन सौ की अगर मैं बात करूं, फोर्टी टू इंटू एट, आठ चौके बत्तीस, आठ दूनी सोलह, अगर इसे मैं नौ से मल्टीप्लाई करता हूं, देखो तो इसे अगर मैं सात से मल्टीप्लाई करता हूं, सात चौके दो सौ अस्सी एंड सात दूनी चौदह, यानी बयालीस गुना आठ, आठ चौके बत्तीस, तीन सौ बीस, आठ दूनी सोलह, ठीक है, थ्री थर्टी सिक्स, ये कितना है two eighty four, two ninety four sorry, यानी मेरे पास टू नाइनटी फोर पहला पहला आया, थ्री थर्टी सिक्स पहला नंबर है, यानी कितना फोर्टी टू इंटू एट टाइम्स, ये मेरा पहला नंबर है जो तीन सौ के बाद डिविजिबल है, ठीक है। अच्छा सेवन हंड्रेड की तरफ चलो जरा, देखो फोर्टी टू इंटू अगर मैं ट्वेंटी करता हूँ एट फोर्टी आ गया। इसका मतलब डेफिनेटली कितना होना चाहिए मेरे पास, फोर्टी टू इंटू नाइनटीन करोगे उन्नीस सौ के सात सौ साठ प्लस अठतीस, बट ये तो सॉरी मेरे को सेवन हंड्रेड तक जाना ना, नहीं नहीं सेवन हंड्रेड तक जाना है तो ये भी नहीं होगा, तो मेरे को जाना है सेवन हंड्रेड, ये तो एट हंड्रेड की रेंज में पहुंच गया था मैं। तो अगर मैं फोर्टी टू इंटू एटीन करूं, देखो अठारह चौके बहत्तर, जब भी आ रहा है ज्यादा, चलो भाई इसको एक और कम कर लो जरा, इसको अगर मैं सत्रह करता हूँ, इसको अगर सत्रह टाइम करता हूँ, देखो सत्रह चौके अठासठ छह सौ अस्सी, सत्रह दूनी चौंतीस, ये भी सात सौ से बढ़ा गया, तो डेफिनेटली नंबर क्या होगा फोर्टी टू इंटू ऑफ सिक्सटीन, सोलह चौके छह सौ चालीस, सोलह दूनी बत्तीस, तो कितना हो गया सिक्स सेवेंटी टू हो गया, सिक्स सेवेंटी टू। यानी पहला अक्षर कितना है फोर्टी टू इंटू एट और लास्ट कितना है फोर्टी टू इंटू सिक्सटीन। बताओ जरा कितना आंसर आ गया, कुछ सोच के बताइए कितना आंसर आ गया मेरे पास। हाँ जी देखो जरा कितना आ गया आंसर, आठ से लेके सोलह, आठ भी इंक्लूड सोलह भी इंक्लूड, तो कितना आ गया आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, यानी कितने आंसर आ गए नाइन आ गए। ये बड़ा लंबा सा मेथड लगा है ना, मैंने आपको बता दिया कि आप लोअर लिमिट और अपर लिमिट को देख के कैसे कर सकते हो। नेक्स्ट देखो, कुछ नहीं करना, अगला वाला बड़ा आसान है। देखो मुझे पता है कि 300 से लेके भाई 700 तक जाना है हमें, ठीक है, हमें कहां से कहां तक जाना है, मुझे जाना है स्टूडेंट 300 से लेके 700 तक, 300 टू 700। इसका मतलब मैक्सिमम 700 है, माइनस कितना 300 है, उससे कर दो 42 से डिवाइड, कितना आ गया 420 बाय 42, सॉरी 400 बाय 42, कितना आ गया नाइन टाइम सेकंड हो चुके छत्तीस, नौ दूनी अठारह। क्लियर? तो answer is option number B, nine is the right answer. Clear? तो पिछले वाला भी थोड़ा ध्यान रखिए, ये ना हो आठ से सोलह तक आप आठ लेके आंसर लगा दो, ठीक है, आठवां भी इंक्लूडेड है और सोलहवां भी इंक्लूडेड है, तो आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, तो नाइन आंसर आएगा इसका। चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये है बहुत अच्छा क्वेश्चन, सिंपल सा है बट थोड़ा सा ज्योमेट्री का क्वेश्चन आ गया तो मैं ले आया। The angle of quadrilateral are in the ratio two four seven five, यानी मैं बोलूं कोई क्वाड्रिलेटरल चतुर्भुज है, उसका एंगल ए है, एंगल बी है, एंगल सी और एंगल डी है। क्या है मेरे पास two P seven P four P sorry four P seven P and five. Clear? The smallest angle of quadrilateral is equal to the smallest angle of triangle. देखो एक ट्रायंगल दिया मैंने, बोला पी है, ये क्या हुआ यार, वो कह रहा है the smallest angle of quadrilateral is equal to smallest angle of triangle. यहीं तक बात करो। देखो क्वाड्रिलेटरल क्या होता है, कोई भी चार साइड वाला diagram, close figure having four sides, equal non equal doesn't matter. But इसकी एक खासियत है, इसके सारे के सारे एंगल्स का सम कितना रहता है हमेशा 360। चाहे ट्रायंगल इक्विलेटरल हो मेरे पास, है ना, कोई भी ट्रायंगल हो, इक्विलेटरल हो, आइसोसेलेस ट्रायंगल हो, है ना, कोई भी ट्रायंगल हो मेरे पास, या नॉन इक्वल हो, ठीक है जी, स्क्रीन ट्रायंगल हो आप बोल सकते हैं। तो टू पी और उन सबका सम वन एटी डिग्री रहता है, plus four P plus seven P plus five P is equal to तीन सौ साठ। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये कितना हो गया, सात पाँच बारह चार सोलह, सात पाँच बारह चार सोलह अठारह, एटीन पी बराबर कितना थ्री सिक्सटी डिग्री। तो पी की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, P comes out two twenty degree. सबसे छोटा एंगल कितना है, फोर्टी डिग्री, तो डेफिनेटली मैंने ये मान लिया कितना है फोर्टी डिग्री। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन में क्या दिया, one of the angle of the triangle is twice the smallest angle of the triangle. ये स्मॉलेस्ट एंगल है तो ये कितना हो गया एटी डिग्री आ गया। ठीक है, आठ चार बारह, तो ये कितना होगा साठ, because angle P plus angle Q plus angle R कितना होगा एक सौ अस्सी डिग्री होगा। तो फोर्टी डिग्री उसने कहा one of the angle is twice the smallest angle. Smallest angle क्या यही होगा? उसने क्या बोला, देखो मुझे कहां से पता चला स्मॉलेस्ट एंगल है, the smallest angle of quadrilateral is equal to smallest angle of triangle. मुझे नहीं पता था ट्रायंगल में भाई कौन सा एंगल है, एक ये वाला एंगल बचा तो स्मॉलेस्ट हो सकता था, बट क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली मुझे बोला गया कि जो मेरे क्वाड्रिलेटरल का सबसे छोटा एंगल है वही ट्रायंगल का सबसे छोटा एंगल है। और फिर उसने क्या बोला कि मेरा जो एक बचे दो एंगल से एक एंगल है ना, वो छोटे एंगल का दो गुना है। तो ये कितना होगा, देखो अगर ये चालीस था तो अस्सी हो गया, आठ चार बारह और ये कितना आ गया साठ। अब क्या बोल रहा हूँ, what is the second largest angle of triangle, answer is option number B sixty degree. Clear? तो these are some complicated question based upon the language. Kindly like share subscribe करना भाई ना भूलना जी इस लेक्चर को। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलो भाई मैं देखना चाहूंगा ये क्वेश्चन कौन अच्छे से करेगा, और जो करना भाई कमेंट सेक्शन में आंसर लिख देना जरूर इसका, क्योंकि मुझे पता 99% बच्चे गलती करेंगे इस क्वेश्चन को। देखो क्या बोला, for how many integer value of n. Integer सबसे पहले समझो क्या होता है, प्लस माइनस के सारी वैल्यूज इंटीजर होती है, है ना, नंबर लाइन पे जो भी होती है। For how many integer value of n will the value of the expression four n plus seven will be be an integer greater than one and less than two hundred. देखो वो बोल रहा है जो इसकी वैल्यू है, सपोज करो के है, के ग्रेटर देन वन है और लेस देन क्या है टू हंड्रेड है, मतलब के मेरा क्या है, क्या है मेरे पास फोर एन प्लस सेवन। क्लियर? अब मुझे क्या करना है, मुझे इस के को देखना है कि कितनी वैल्यूज पॉसिबल है।
कि इस एन की वैल्यू क्या क्या हो सकती है। देखो सबसे पहली बात, अब आप क्या करेंगे, सबसे पहले एन को ना 200 के पास बनाने की कोशिश करो, यानी अगर के मेरा है फोर एन प्लस सेवन, देखो जब आपने इसको 50 पुट किया, सीधा सीधा जाओ, 50 चौके 200 तो बड़ा आ गया, 49 into four is how much, एक सौ छियानवे, एक सौ छियानवे जब भी पास आ गया। तो अगर मैंने एन को 48 पुट करता हूं, देखो कितना आएगा, four into forty eight plus seven, अड़तालीस, one ninety two plus nine seven is how much, one ninety nine. तो सबसे पहले के की कितनी वैल्यूज आ गई यहाँ पे, या आप ऐसे कहो के भी क्यों, एन की कितनी वैल्यूज आ गई 48, बिल्कुल आसान था ना, ऑप्शन नंबर ए आपने लगा दिया है ना, बस आंसर सही, गलत, बिल्कुल गलत है। क्यों गलत है स्टूडेंट्स, देखिए जरा वार्निंग के साथ बताऊंगा मैं। एक बात का बताओ भाई, के को अगर मैं जीरो पुट करूं कितना आएगा, सॉरी के नहीं एन को, के तो मेरे पास वैल्यूज है, अगर मैंने एन को जीरो पुट किया तो के कितना आ गया मेरे पास सेवन। क्या ये भी इस रेंज में है? यस, अभी तक इसी रेंज में है। अगर आपने एन को माइनस वन पुट किया तो क्या होगा भाई, four into minus one plus seven, यानी कितना आ गया थ्री। क्या ये भी इसी रेंज में? यस, ये भी इसी रेंज में। तो अड़तालीस वैल्यू तो पॉजिटिव वाली, एक जीरो और एक माइनस वन, तो ऑप्शन नंबर सी। इस तरह के क्वेश्चन से बचना आपको, बचना इन द सेंस एक लाइन का आपके पास स्टेटमेंट है बट एक्सप्लेनेशन बहुत डेप्थ में, तो ऐसे क्वेश्चंस को आपने सुपर इंपॉर्टेंट क्लासिक क्वेश्चंस के रूप में लिख लेना कि these are some important and valuable question for your upcoming exam. Clear? चलिए चलिए भाई नेक्स्ट इज, इसमें आपको कॉन्सेप्ट बताऊंगा मैं। Find the remainder when 1 2 3 4 into 1 2 3 5 into 1 2 3 7 is divisible by या डिवाइडेड बाय 8। बताइए क्या आंसर होगा। देखो 1 2 3 4 into 1 2 3 5 into 1 2 3 7, आप ना हमेशा इसको बारह सौ चौंतीस देखो, देखो एक बात लाओ, अगर मैं 200 को 8 से डिवाइड करूं तो 8 दूनी 16, 4 0 8 पंजे 40 है ना। मतलब अगर मैं 200 बटे आठ करना चाहूं तो पूरी तरह कटेगा, यानी 200 का कोई मल्टीपल भी हो तो I can say that students कि वो कटेगा। यस, इसका मतलब क्या हुआ, बारह सौ चौंतीस में से बारह सौ कटेगा तो यहाँ कितना बचा चौंतीस, ये कितना बचा पैंतीस, ये कितना बचा सैंतीस, और डिवाइडेड बाई एट। हो गया ऑप्शन छोटा, हो गया क्वेश्चन छोटा। यही तो करना था, आप लोग इसी चीज में असमर्थ रहते हैं, क्वेश्चन को बड़े बड़े क्वेश्चन करते रहिए। देखो आठ सौ के बत्तीस यहाँ से कितना बचा दो, आठ सौ के बत्तीस तीन, आठ सौ के बत्तीस पांच, तो पांच तीन पंद्रह दूनी तीस।
तीस बटे आठ आठ या चौबीस, कितना बचा, प्लस छह रिमाइंडर बचेगा। Clear, six is the right answer. Clear, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। और अगला क्वेश्चन तो और भी माशाअल्लाह है। कैसे आला भाई, ये वाला क्वेश्चन बहुत सुपर इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Twelve man can complete a work in eight days, sixteen women can complete the same work in twelve days. Eight men and eight women started working and work for six days. How many more men are to be added to complete the remaining work in one day? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। How will you do this question? ये क्वेश्चन मतलब one of the finest question कहूंगा मैं टाइम एंड वर्क से। ठीक है, देखो क्या दिया सबसे पहले, <coughs> ट्वेल्व मैन उसी काम को आठ दिन में करते हैं जिसको, जिस काम को सिक्सटीन वुमेन ट्वेल्व डेज में करती हैं बेटा। क्लियर, देखो बारह से बारह कटा, यानी one man is equal to sixteen by eight women, man upon women is equal to कितना, टू अपॉन वन, यानी मैं कहूंगा मैन की एफिशिएंसी तो वुमेन की एक, इजंट इट? यस। तो टोटल वर्क कितना हो गया मेरे पास? अगर मैं टोटल वर्क की बात करूं, क्या यही मेरे पास टोटल वर्क था स्टूडेंट्स? यस। ये कितना हो गया, बारह गुना दो गुना आठ, <coughs> ऐसे आप क्या कहोगे, <coughs> गला सूख रहा है भाई बार बार, या बोलेंगे सोलह गुना एक गुना दो, सॉरी ट्वेल्व। देखो ये भी कितना, सोलह गुना बारह और ये भी सोलह गुना बारह, तो वर्क कांस्टेंट है। अब क्या कह रहे हैं, eight man and eight women started the work and work for six days, यानी work done eight man plus eight women ने सिक्स डेज काम किया, यानी एट मैन यानी eight into two plus eight into one into six, तो ये कितना होगा सोलह चौबीस गुना छः, और ये बेसिकली कितना है मेरे पास चौबीस गुना आठ। तो रिमेनिंग वर्क कितना है, आपको ये कॉमन चीजें देखनी पड़ेंगी, हर बार आप मल्टीप्लाई नहीं करके देख सकते। तो रिमेनिंग वर्क कितना है, चौबीस गुना आठ माइनस और चौबीस गुना छह, यानी चौबीस कॉमन लीजिए एट माइनस टू, यानी sorry eight minus six, it has to be minus of six, तो चौबीस गुना दो यानी फोर्टी एट यूनिट्स मेरा रिमेनिंग वर्क बचा, इजंट इट? यस। अब देखिए जरा स्मार्ट मूव क्या बोलता है मेरे को, अब मुझे क्या करना है, चलिए यहाँ पे थोड़ी सी स्पेस बना लें so that we can solve this question.
देखिए अब मुझे क्या बोला जा रहा है, क्वेश्चन कह रहा है भाई रिमेनिंग वर्क को कितने, how many more man are to be added. इसका मतलब 24 गुना दो काम तो करना ही है। आप किसको करना देखो मेरे पास 8 वुमेन तो थी, प्लस 8 मैन अभी भी है, plus number of man into एक दिन में करना है इसको। क्लियर, इसको मैं मिटा देता हूँ, बट एक चीज और अभी भी है, तो ये कितना हो गया 48 is equal to 8, women की एफिशिएंसी कितनी है 1 plus 8 into 2 plus 2 into number of man, number of man है वैसे बोल रहे हैं। क्लियर, ये मेरे पास एफिशिएंसी होगी और नंबर ऑफ मैन। क्लियर, ये प्लीज इस स्टेप को थोड़ा सा क्लोजली देखिए, दोबारा बताता हूँ मैंने किया क्या है। देखो जो मेरे पास नंबर ऑफ मैन है उसके साथ उसकी एफिशिएंसी भी दो है, ये नंबर ऑफ मैन, ये इसकी एफिशिएंसी, नंबर ऑफ वुमेन इनकी एफिशिएंसी, इसी तरह नंबर ऑफ मैन इंटू इनकी एफिशिएंसी आएगी। क्लियर, वही चीज मैंने की है। तो 48 minus 8 minus 16 is equal to into number of man जो मुझे नए अब चाहिए, तो ये कितना हो गया 24 is equal to 2 into number of man. तो स्टूडेंट्स ये कितना आ गया 12। ये ये one of the finest question है जो अभी तक का हमने पूरे सेशन में या मेरे को जितने भी क्लासेस उनमें किया है टाइम एंड वर्क का स्पेशली। क्लियर, तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और जो भी टेस्ट सीरीज है, चाहे हरियाणा जीके की हो, चाहे आपकी आपकी जो प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज है वो हो, उसका दोनों का लिंक इसमें दिया हुआ है। और नंबर ऑफ टेस्ट कितना है 26, चार सी साइड को चार general studies के कंप्लीट टेस्ट उसमें आपको मिल रहे हैं। क्लियर, तो चलिए last question of the day. A man travel from a village to post office at a rate of 25 km per hour and walked back at a rate of 4 km per hour. If the whole journey took 5 hour 48 minutes, find the distance of post office from the village. ये क्वेश्चन हमने एक दो बार किया है शायद, मुझे जहां तक लग रहा है ये इस तरह क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं। देखिए सबसे पहले कितना है 25 किलोमीटर पर आवर, फिर कितना मेरे पास 4 किलोमीटर पर आवर। तो इन दोनों का भाई एलसीएम ले लो पहले, 25 और 4 के एलसीएम कितना है। मैंने माना कि मेरे पास टोटल डिस्टेंस कितना है 25 किलोमीटर, 100 किलोमीटर। ऐसा कोई नंबर लो जो 25 और 100 से कटे, यानी अगर यहाँ पे टाइम निकालेंगे आप, टाइम वन कितना आ गया 100 बटा पच्चीस, यानी डिस्टेंस क्या होता है आपके पास, अगर आप ना भूलें स्पीड इंटू टाइम, तो आपके पास टाइम क्या होगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो 100 बटे पच्चीस कितना हो गया 4 आवर, तो टाइम टू कितना आ गया 100 बटे चार कितना हो गया 25 आवर। यानी यहाँ पे टोटल टाइम कितना लगा मुझे 4 प्लस 25 यानी 29 आवर। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कितना लग रहा है 5 आवर प्लस 48 मिनट्स यानी 48 बाय 60 आवर्स, तो 12 चौके अड़तालीस, बारह पंजे साठ, पच्चीस चार उनतीस बटे पांच। मेरे अकॉर्डिंगली उनतीस आवर लगे, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कितने लगे 29 बाय 5 आवर्स। इसका मतलब कितना time into one by five times, इसका मतलब इसे भी वन बाय फाइव टाइम्स कर दो, कितना आ गया Twenty kilometre. Option number C is the right answer. ये कुछ क्वेश्चंस मास्टर क्लास क्वेश्चन की कैटेगरी में आप इसे डाल सकते हैं। क्लियर? तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूले channel as well as the video, और सारे लिंक आपको मिलेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। एक बार फिर मैं आपको बता दूं उस टेस्ट सीरीज के बारे में, अगर आपने थोड़ा सा ना देखा हो तो। चलिए बेटा, अगर HCS Prelims की आप टेस्ट सीरीज की बात करें तो आपको टोटल नंबर ऑफ टेस्ट मिल रहे हैं 26, ठीक है। चार इसमें general studies के टेस्ट है, कंप्लीट चार सी सेट के चार टेस्ट दिए हुए हैं। 8500 जी नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ कितने की है आपके पास, 6500 की मिल रही है। इसको अभी के अभी अवेल कीजिए। क्लियर? और अगर आप हरियाणा जीके की तैयारी कर रहे हो और हरियाणा जीके की टेस्ट सीरीज की वेट कर रहे हैं, क्योंकि 10 से 15 क्वेश्चन मिनिमम आ रहे हैं स्टूडेंट्स, क्लियर? तो ये सिर्फ 500 एमसीक्यूज मिल रहे हैं, सिर्फ सिर्फ 400 का, सिर्फ 400 के 500 एमसीक्यूज, जिसमें ऑलमोस्ट आपके हर एक टॉपिक क्लियर हो रहा है। क्लियर? तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूले channel as well as the video. Thank you. और सारे के सारे लिंक आपको मिलेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।